अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद अबीर, उम्मीद है आप सब खैरियत। आज हम इस वीडियो में कुछ सेक्टर्स की मैं आपको जो इस वक्त टॉप कंपनीज़ हैं उनकी जो इस वक्त मार्केट में प्राइस चल रही है, क्या वो फेयर वैल्यू है या वो अंडर वैल्यूड है या वो ओवर वैल्यूड है, उनके हवाले से मैं आपको जो है इस वीडियो के अंदर एनालिसिस दूंगा। इन एनालिसिस के पीछे कुछ जो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में जो रिसर्च एनालिस्ट हैं उनके एनालिसिस मौजूद है, उनकी वर्किंग मौजूद है। मेरा काम as an investor, as an investment advisor, मैं अपनी कम्युनिटी को लेके चल रहा हूँ। इन वीडियोस को बनाने का पब्लिकली और अपनी कंसल्टेशन क्लाइंट्स के लिए सेपरेटली वीडियोस बनाने का भी मकसद होता है कि अगेन हमारी मार्केट में जो उतार चढ़ाव है, बेसिकली जो वॉलेटिलिटी है, उसके हिसाब से कंपनीज के ऊपर भी इकोनॉमिक इश्यूज़ की वजह से इम्पैक्ट आता है। तो एज एन इन्वेस्टर हमें ये आइडेंटिफाई करना पड़ता है ओवर the period कि क्या हम जिस कंपनी में investment कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं कि उसके शेयर्स को हम महंगा खरीद रहे हैं, या ऐसा तो नहीं कि हम कोई ऐसी कंपनी के ऊपर नज़र नहीं डाल रहे क्योंकि अभी अंडर वैल्यूड हो, जिसके अंदर अच्छे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में पोटेंशियल आया और उसकी शेयर प्राइस इंक्रीज हो और हम उसकी इंक्रीजिंग शेयर प्राइस से फ़ायदा ना उठा सकें। तो इस वीडियो के बनाने का मेन मकसद, इसके पीछे बनाने का मेन मकसद यही है कि मैं कुछ सेक्टर्स के जो टॉप कंपनीज़ हैं उनके आपस में कंपैरिजन्स करके आपको दिखा सकूं, कि उनको हाईलाइट कर सकूं बेसिकली कि क्या उनकी जो मार्केट में प्राइस चल रही है वो अंडर वैल्यूड है, ओवर वैल्यूड है या फेयर प्राइस है। अगर फेयर प्राइस है और वहाँ से अपसाइड पोटेंशियल है तो आप उनके अंदर investment का सोच सकते हैं। मैं यहाँ पे डायरेक्टली investment सजेशन नहीं दे रहा। मेरा काम as a content creator, as a financial analyst, as a research analyst, as a technical analyst, as an investment advisor ये होता है कि अगर आप मेरी कम्युनिटी का पार्ट है then you would know कि हम रेगुलर बेसिस पे अपनी कम्युनिटी में व्हाट्सएप पे डिस्कस करता रहता है और मेरे क्लाइंट मुझसे अपनी प्रेफर्ड कंपनी के हवाले से एनालिसिस वगैरह लेते रहते हैं। अगर आप मेरी कम्युनिटी का पार्ट नहीं है, अगर आप भी इसी तरह मेरी तरह technicalanalysis सीखना चाहते हैं, फंडामेंटल एनालिसिस सीखना चाहते हैं, तो मेरे चैनल के थ्रू आप मुझसे जुड़ सकते हैं। और जुड़ने के बाद जो मेरा टेक्निकल और फंडामेंटल का basically foundation of stock market investment का जो मेरा कोर्स है वो अवेलेबल है, जिसके अंदर 30+ वीडियोस हैं और मजीद और भी वीडियोस मैं ओवर the period डालता रहता हूँ। आपने कुछ नहीं करना, अगर आप टेक्निकल और फंडामेंटल सीखना चाहते हैं कि फंडामेंटल एनालिसिस किस तरह होते हैं, पहले टेक्निकल सीख लें फिर फंडामेंटल एनालिसिस सीखना चाहें, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं। Again all you need to do is open this link, description में इसकी लिंक होगी कंसल्टेशन की, इस फॉर्म को आप खोलें, just answer few question answer करने के बाद reach out to me on WhatsApp. मैं खुद आपको व्हाट्सएप पे रीच आउट करूँगा जब आपका मेरे पास KYC field होगा। और KYC field होने के बाद मेरी कोशिश होगी कि मैं आपके बारे में पहले जान सकूँ और आपको जिस तरीके की रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आप हेल्प आउट कर सकूँ। अगेन अगर आप मेरा क्लाइंट बनना चाहते हैं, I will be more than welcome to assist you, guide you and help you out in terms of making better financial decision. आप अपनी स्क्रीन के सामने कुछ सेक्टर्स देख सकते हैं और ये सेक्टर्स बेसिकली वो सेक्टर्स हैं जो कि हमारे पास कंपनी में, हमारे पास स्टॉक मार्केट में सबसे ज़्यादा वैल्यूएशन रखते हैं और हमारे मुल्क की सबसे बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं, सबसे बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, जिसके अंदर हमारे पास कमर्शियल बैंक है, ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन है, then we have food and personal care product जिसके स्टॉक्स के अंदर बहुत ज़्यादा investment नहीं होती, फर्टिलाइजर हमारे पास एक बहुत बड़ा सेक्टर है, then we have cement, chemical, automobile assembler, power generation, textile composite, tobacco and the list goes on. Technology की भी अगर हम बात कर लें, मैं यहाँ पे कुछ सेक्टर्स को हाईलाइट करूँगा, उनकी कंपनीज के कंपैरिजन करूँगा और आपको बताऊँगा कि उनकी कंपनीज की जो वैल्यूएशन है इस वक्त फेयर वैल्यू है या नहीं है और इसके अंदर अंडर वैल्यूड स्टॉक्स है या ओवर वैल्यूड स्टॉक्स है, तो उनके हम कंपैरिजन कर लेते हैं। Let's start with commercial bank. Commercial bank में हमारे पास सबसे पहला नाम जो आता है वो आता है मीज़ान बैंक। अब मीज़ान बैंक की जो डेटा पोर्टल मैं यूज़ कर रहा हूँ, इसकी बेसिकली मैं मंथली कुछ फीस देता हूँ। आप लोग चाहें तो इस investing.com के जो प्रो सर्विस है वो आप खुद भी जाके हासिल कर सकते हैं। अगर आप मेरे क्लाइंट बनते हैं, अगेन मेरी कंसल्टेशन ले रहे हैं, मेरे क्लाइंट बनते हैं, तो फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे क्लाइंट जो है वो मुझे अपनी प्रीफर्ड कंपनी के हवाले से नाम लेते हैं। मैं जाता हूँ डेटा पहले उसके एनालिसिस वगैरह खुद करता हूँ, उसके बाद अपने क्लाइंट को उसी हिसाब से स्नैपशॉट्स वगैरह देने, स्नैपशॉट दे देता हूँ या फिर उनको पूरे पूरे एनालिसिस प्रोवाइड करके छोटी छोटी वीडियो बना के, अनलिस्टेड वीडियो बना के उनको मैं प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि वो फंडामेंटल और टेक्निकल को देखते हुए अपने बेहतर investment डिसीजंस बना सकें। तो मूविंग फॉरवर्ड अगर हम बात कर लें मीज़ान बैंक की, मीज़ान बैंक की हमारे पास यहाँ पे ओवरऑल एक फाइनेंशियल स्ट्रक्चर अवेलेबल है। हमने करने कंपैरिजन और देखना है कि अपने जो कंपेटिटिव इसकी जो मार्केट में कंपेटिटिव कंपनीज हैं उससे इसकी क्या इस वक्त मोमेंटम चल रहा है। तो हम नीचे आएंगे, यहाँ पे क्विक कंपेयर का ऑप्शन अवेलेबल है। क्विक कंपेयर का ऑप्शन अवेलेबल होने के बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं कि बाय डिफॉल्ट एक investing.com ने एक लिस्ट जनरेट कर ली है। हमें अपने हिसाब से लिस्ट जनरेट करनी है डिपेंडिंग कि हम अपने उस प्रेफर्ड सेक्टर के अंदर कौन कौन सी कंपनी की एनालिसिस करना चाहते हैं। Just to give you an example, अगर मैं मार्केट कैप के हिसाब से सबसे बड़े से सबसे छोटे बैंक की बात करूं तो यहाँ पे हमारे पास Meezan bank, UBL, MCB, HBL, Standard Chartered और मेरा जो प्रेफर्ड बैंक इस वक्त जो चल रहा है investment के हवाले से वो है Faysal bank. What I do, I hit on compare. मैं यहाँ पे तमाम लिस्ट को रिमूव कर दूंगा। Now I add for example मेरी प्रेफर्ड कंपनी फैसल बैंक को मैं ऐड कर लेता हूँ। Then I have Meezan bank जो हमारे पास बैंक में सबसे बड़ी कंपनी है। इसके अलावा मैं HBL की, हबीब बैंक लिमिटेड की अगर हम बात कर लें हबीब बैंक लिमिटेड, तो हमारे पास HBL का जो है वो हमारे पास ऑप्शन आ जाता है। Then we have MCB, MCB को हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। MCB Pakistan की अगर हम बात करें, MCB bank. Then we have United Bank Limited, United Bank की अगर हम बात कर लें UBL की, तो वो भी हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है। सॉरी, UBL को अगर हम टाइप करें, यूनाइटेड बैंक लिमिटेड हमारे पास इस तरीके से आ जाता है। इसके अलावा अगर हम देखें कोई और बैंक अगर हम ऐड करना चाहें जो कि वैल्यूएशन अच्छी लगता हो, बैंक इस्लामी अगर हम बात करें, अगेन एक इस्लामिक बैंक है बैंक इस्लामी। तो एज you can see कि मैंने यहाँ पे अपने हिसाब से कुछ सेक्टर्स की कुछ कंपनीज को मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर लिया। अब मैं यहाँ पे नीचे आने के बाद समरी टेबल पे मैं क्लिक करता हूँ and I just go and hit fair value option. अब हमारे पास यहाँ पे या तो अगर आप इसको फिल्टर आउट करना चाहें अंडर वैल्यूड से ओवर वैल्यूड तक या ओवर वैल्यूड से अंडर वैल्यूड, वो आपके अपने ऊपर डिपेंड करता है। मैंने यहाँ पे क्लिक किया है कि फेयर वैल्यू क्या है, यहाँ पे कौन कौन सी कंपनी इस मेरे लिस्ट के अंदर कौन सा ऐसा बैंक है जिसकी अभी फेयर वैल्यू आना बाकी है, जो कि अपनी फेयर वैल्यू और अचीव अपसाइड पोटेंशियल अचीव कर सकता है। तो हम देख सकते हैं Faysal bank tops the chart. Faysal bank का यहाँ पे हमें दिखा रहा है कि अभी अंडर वैल्यूड है, यहाँ से 42 रुपये तक ऊपर जा सकता है। अगेन ये मेरे एनालिसिस नहीं है, ये इंटरनेशनली कुछ एनालिस्ट हैं, investing.com के बहुत बड़ी वेबसाइट है और इसके जो एक्सपीरियंस एनालिस्ट हैं उनकी सारी वर्किंग यहाँ पे अवेलेबल है। अगेन इन डेटा पोर्टल के एक्सेस को लेने का मेन मकसद ये होता है कि prompt analysis as a research analyst मैं कर सकूँ और अपने इन्वेस्टर्स को, अपने कम्युनिटी मेंबर्स को गाइड कर सकूँ। अगर आप अगेन कम्युनिटी मेंबर नहीं है तो आप डेफिनेटली बनने का सोचें। फैसल बैंक की बात करें, अंडर वैल्यू नजर आता है, which means कि यहाँ से 42 रुपीज़ तक अपसाइड पोटेंशियल दिखा रहा है। Then we have HBL 145 तक पोटेंशियल है। UBL जो है वो अभी HBL की मार्केट प्राइस 113 रुपये तक है, तकरीबन 28% अपसाइड अभी भी अचीव करना बाकी है। इसके अलावा बात करें UBL, तो UBL की इस investing के हिसाब से वो कह रहा है कि फेयर वैल्यू है। Then we have MCB, तकरीबन 191 की इसकी मार्केट वैल्यू चल रही है, जो कि अभी फेयर वैल्यू हमें यहाँ पे दिखाता है। बैंक इस्लामी की अगर बात करें तो 25 रुपीज़ की इस वक्त मार्केट वैल्यू और फेयर वैल्यू भी हमें यहाँ पे नजर आ रही है कि फेयर वैल्यू उसने अभी मार्केट में अचीव तकरीबन इसने कर ली है। मीज़ान बैंक की बात कर लें तो मीज़ान बैंक के वो कह रहा है कि यहाँ से थोड़ा सा डाउन साइड है, which means कि Meezan bank there is a possibility कि टेक्निकल बेसिस पे थोड़ा सा ज़्यादा बाय हुआ है तो अपने आप को करेक्ट कर लेगा। अगेन जैसा कि मैंने कहा कि मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, टॉप कंपनीज के एनालिसिस करेंगे। आपको पब्लिकली इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद ये है, इस तरीके के एनालिसिस मैं अपने क्लाइंट्स को प्रोवाइड करता रहता हूँ depending on the request. Going forward बात कर लें बैंक के अलावा अगर हम बात करें तो हम नेक्स्ट हमारे पास जो सेक्टर है that is E&P, exploration and production, और उसकी अगर हम बात करें तो हमारे पास सबसे पहला नाम जो आता है that is OGDC। अब OGDC के अगेन हम कंपैरिजन कर लें to its peers, to its competitive companies, तो हमारे पास यहाँ पे बाय डिफॉल्ट तमाम लिस्ट अवेलेबल मिल जाती है। मैं इसमें से शेल को रिमूव करूँगा because shell हमारी स्टॉक मार्केट में से वैसे ही अपने आप को डीलिस्ट कर रहा है। इसके अलावा मैं 467 को हटा दूंगा। Now we have OGDC, PPL, Attock Petroleum, Pakistan Oil Field and Mari Petroleum. अब इसके अंदर अगर हम अगेन वैल्यूएशन की बात करें कि अंडर वैल्यूड से ओवर वैल्यूड कौन सी कंपनी है, तो अभी हम देख सकते हैं कि मेजॉरिटी जो पांचों कंपनीज हैं वो अंडर वैल्यूड है, which means कि यहाँ से अभी मारी की बात करें 28% का अपसाइड है, 3000 तक जा सकता है। पाकिस्तान पेट्रोलियम की बात कर लें तकरीबन 30% अपसाइड इसकी वैल्यूएशन बनती है, जो कि 150 तक, 153 तक इसको ले जा सकता है, 142 से 153 तक इसकी वैल्यूएशन बनती है। Then we have Attock Petroleum, 33% upside होगा तो 494 तक जा सकता है। पाकिस्तान ऑयल फील्ड की बात कर लें, अंडर वैल्यूड है पाकिस्तान ऑयल फील्ड, तकरीबन 545 तक जा सकता है। सबसे ज़्यादा अंडर वैल्यूड की अगर हम बात कर लें जो स्टॉक हमारे पास अवेलेबल है जिसकी प्राइसेस हमें नजर आती है वो है OGDC, which means कि तकरीबन 200 रुपये तक investing.com के जो एनालिस्ट हैं वो प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि OGDC यहाँ से तकरीबन 53% अपसाइड है वो पोटेंशियल पॉजिटिव दिखा सकता है, taking it to a valuation of around 192 rupees. Moving on to the next sector की अगर हम बात करें तो हमारे पास वो fertilizersector हमारे पास नजर आता है। फर्टिलाइजर की अगर हम मार्केट कैप से हिसाब से बात करें तो Engro fertilizer, Effort is the top market cap company, then we have Engro, Fauji fertilizer, Fatima fertilizer and these kind of companies are available. तो अगेन एंग्रो कॉर्पोरेशन हम यहाँ पे सर्च करते हैं, हम यहाँ पे सबसे पहले ऐड करेंगे ईफर्ट को, उसके बाद हम ऐड करेंगे एंग्रो को। एंग्रो कॉर्पोरेशन जो पाकिस्तान की कंपनीज है। सेक्टर वाइज अगर हम बात कर लें फौजी फर्टिलाइजर, FFL, FFC की अगर हम बात करें, कुछ कंपनीज हमारे पास जो है वो अवेलेबल होती हैं। फौजी फर्टिलाइज़र की अगर हम यहाँ पे नाम लिखें तो Fauji fertilizer company, then we have Fauji fertilizer Bin Qasim, FFBL की अगर हम बात करें तो कुछ कंपनीज इस तरीके से हम यहाँ पे एनालिसिस कर सकते हैं। अगेन नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद हम फेयर वैल्यू के हिसाब से अगर हम बात कर लें तो हम देख सकते हैं कि एंग्रो की जो मेजॉरिटी कंपनीज हैं ईफर्ट और एंग्रो, तो अभी यहाँ पे प्रेडिक्ट कर रहा है कि इनकी मार्केट में फेयर वैल्यू ऑलरेडी अचीव हो चुकी है and there is a potential down side. अब ये इनके एनालिसिस हैं, हो सकता है कि मार्केट में इस तरीके की वर्किंग नहीं हो, लेकिन just to give you an overview, यहाँ पे हमारे पास अंडर वैल्यूड से ओवर वैल्यूड कंपनीज कौन कौन सी है। तो अंडर वैल्यूड कंपनी अगर हम बात कर लें, FFC हमारे पास अंडर वैल्यूड कंपनी नजर आती है, which means के तकरीबन 42% अगर हम यहाँ से अपसाइड देखें तो it will take it to around 161 rupees. So this is how we can use these kind of data portal to analyze and see कि हम किस तरीके से कंपनी के जो under valued and over valued companies हैं उनको फाइंड आउट बेसिकली कर सकते हैं। Let's take a very new जो हमारे पास सेक्टर है, सेक्टर तो पुराना है, लेकिन अगर हम इस वक्त वर्किंग की बात करें, इस वक्त जो मेजॉरिटी मोमेंटम शिफ्ट है हमारी मार्केट के अंदर वो हमारे पास टेक्नोलॉजी के अंदर है। एंड उसके अलावा अगर हम सेक्टर वाइज बात करें तो हमारे पास और भी सेक्टर्स आते हैं। डिटेल में अगर आप अगेन एनालिसिस लेना चाहें, देखना चाहें, समझना चाहें, मुझसे सेक्टर्स के एनालिसिस लेना चाहें, again you can become a part of my community, community का पार्ट बने, अपने प्रिफर्ड सेक्टर, प्रिफर्ड कंपनी के हवाले से एनालिसिस जो है वो हासिल करें। technologysector की अगर हम बात कर लें, let's quickly compare to its peers की अगर हम बात कर लें, हमारे पास सिस्टम्स है। Again I clear the list, मैं अपने हिसाब से लिस्ट को बनाना चाहता हूँ। मेरे दिमाग में सिस्टम्स, ऑब्वियसली सिस्टम जो कंपनी है वो हमारे पास आती है। सिस्टम्स की अगर हम बात करें पाकिस्तान में सिस्टम लिमिटेड है, then I add AVN की बात कर लें। इसके अलावा हम बात कर लें TRG की, let suppose बात कर लेते हैं, जो कि खैर मुझे इतनी ज़्यादा पसंद नहीं है। Then we have AVN की जो हमारे पास सब्सिडरी कंपनी है ऑक्टोपस के नाम से, ऑक्टोपस डिजिटल लिमिटेड। इसके अलावा सेक्टर में अगर हम देख लें टेक्नोलॉजी में और कौन कौन सी कंपनीज आती हैं जो कि अंडर वैल्यूड हो सकती हैं या ओवर वैल्यूड हो सकती हैं, उसके अंदर हम देख सकते हैं कि एयरलिंक कम्युनिकेशन एक हमारे पास बहुत अच्छी कंपनी जो है वो हमारे पास नज़र आती है। Let's add that to the list as well, Airlink communication. And इसके अलावा अगर हम बात कर लें टेलीकार्ट की, let suppose बात कर लेते हैं, Telecard Limited, and one of the companies that I have been very much suggesting since a very long time, that is WTL। अब हम देख लेते हैं इन कंपनीज के अंदर जो अंडर वैल्यूड कंपनीज हैं वो कौन कौन सी है। टेलीकार्ड की अगर हम बात करें so there is a possible upside potential of around 41% जो हमें इसकी 10 रुपये तक वैल्यूएशन ले जा सकता है। Right now it's undervalued. CRG की बात कर ले 101 रुपये तक ये अभी भी अपसाइड जा सकता है। एवियन की बात कर लें, it has an upside valuation of around 27.6%, 8 rupees तक ऊपर जा सकता है। And then we have Airlink जो कि हमारे पास तकरीबन 70 रुपीज़ तक की इसकी वैल्यूएशन हमें यहाँ पे दिखा रहा है। उसके बाद सिस्टम्स की अगर हम बात करें, फेयर वैल्यू हमारे पास नज़र आ रही है कि which means के तकरीबन 400 रुपये से 425 रुपये तक प्रेडिक्शन की है कि ऊपर जा सकता है। ऑक्टोपस की बात कर लें तो उसकी वैल्यूएशन के हिसाब से उसको नीचे आना चाहिए 37 रुपये। और WTL की बात करें तो अभी अच्छे फाइनेंशियल हालात ना होने की वजह से इसके डाउन साइड थोड़ी सी वैल्यू बन सकती है। लेकिन ये जस्ट एन ओवरव्यू मैं आपको दे रहा हूँ कि हर सेक्टर के अंदर इस तरीके से हम under valued and over valued companies find out कर सकते हैं। I hope this video was informative in terms of understanding किस तरीके से हम इन कंपनीज के एनालिसिस बेसिकली बहुत बेसिक एनालिसिस करने के बाद, इन डेटा पोर्टल के एक्सेस लेने के बाद, इनको समझने के बाद, इनको यूज़ करने के बाद अपने हिसाब से प्रेफर्ड कंपनी के जो है वो एनालिसिस निकाल सकते हैं। मिलते हैं इंशाअल्लाह अपने नेक्स्ट किसी एनालिसिस एंड वीडियोस और इसी तरीके की एजुकेशनल वीडियोस के साथ। Until next time, this Mohammad Abeer signing off. Take care. अल्लाह हाफिज़।